A very good morning to all my dear students. आज मैं आपके लिए class tenth Hindi October assignment के क्वेश्चन आंसर्स लेकर आया हूँ। स्वागत है आपका फेवरेट अपने आपके YouTube channel Manzil education by Anuj Dwivedi में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अदर सब्जेक्ट्स के भी आंसर्स और क्वेश्चन सॉल्यूशन मैंने बना कर रखे हैं। वीडियो लिंक दिया हुआ है, उससे भी जाकर आपको मदद मिल सकती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करें जिन्हें इस वीडियो से हेल्प हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं हिंदी के सॉल्यूशंस। सो, पहला क्वेश्चन जो है, सबका दुख अलग अलग होता है, अपनी अपनी बीमारी, पाठ के आधार पर दुख के अनुभव कोई तीन बिंदु में लिखिए। ये तीन मार्क का क्वेश्चन है, तीन अंक का। उत्तर के रूप में आप क्या लिख सकते हैं, देखिए, कोई व्यक्ति अपनी आर्थिक विपन्नता से दुखी है तो कोई टैक्स देने के कारण, किसी के पास धन की कमी तो किसी के पास वैभव विलास की वस्तुओं की, कोई व्यापार में हानि से तो कोई बिजली बिल से तो कोई महंगाई से, सबके दुख अलग अलग हैं। हम भी इसी समाज का हिस्सा हैं, इसलिए इन दुखों का अनुभव भी बखूबी किया है। दुखी सभी हैं किंतु उनके स्वरूप भिन्न भिन्न हैं। ये पहला क्वेश्चन का आपका आंसर है। दूसरा प्रश्न आपके लिए है, उसमें अ है, अ नंबर का क्वेश्चन में है, निम्नलिखित मुहावरा का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कर लिखिए। तो ये दो मार्क के क्वेश्चन है, दो मार्क जो और दिया है वो ब वाले सेक्शन का है। सो आपको एक मार्क का एक क्वेश्चन है मुहावरे में। तो पहला मुहावरा क्या है, हवा में ताज उड़ना। उसका उत्तर है, अर्थ क्या होगा, राजतंत्र की समाप्ति। वाक्य में प्रयोग अगर हम करें तो गणतंत्र आने पर हवा में ताज उड़ेंगे। दूसरा प्रश्न आपके लिए है, चेहरा खिल उठना। उत्तर है, उसका अर्थ जो है खुश हो जाना। वाक्य प्रयोग, अपनी सहेली को अनायास देख खुशी से सुमन का चेहरा खिल उठा। ब प्रश्न है, प्रश्न नंबर दो का ही ब प्रश्न, रामधारी सिंह दिनकर ने गिट्टी तोड़ने वालों को, प्रश्न में आपके यहाँ मिट्टी लिखा हुआ है परंतु वो एक्चुअल शब्द क्या है, गिट्टी तोड़ने वाला है। गिट्टी तोड़ने वालों और खेतों में काम काम को देवता क्यों कहा है? तो उत्तर में आप लिख सकते हैं, मजदूरों के बिना समाज का विकास संभव नहीं। फिर क्या है, नहीं है, उन्हीं के श्रम स्वेद से जन कल्याण हो रहा है। अतः कवि ने गिट्टी तोड़ने वालों और खेतों में काम करने वालों को देवता कहा है। इसके लिए आप जो आपका पोयम है, जो पद्य है, उसे भी लिख सकते हैं। देवता कहीं सड़कों पर गिट्टी तोड़ रहे, देवता मिलेंगे खेतों में खलियानों में। ये रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा लिखी गई दो पंक्ति है, इसे भी आप प्रश्न उत्तर में लिख सकते हैं। ठीक है। प्रश्न नंबर तीन, बांध, सड़क व अन्य सरकारी निर्माण कार्य होने पर स्थानीय लोगों को किस किस तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है? इस प्रकार के विकास कार्यों के क्या-क्या फायदे होते हैं? अपने विचार माटी वाले पार्ट के आधार पर लिखिए। ये चार, चार अंक का क्वेश्चन है, इसका उत्तर आप कैसे लिख सकते हैं, चलिए मैं बताता हूं आपको।
बाँध कार्य, अन्य सरकारी निर्माण कार्य होने पर स्थानीय लोगों को विशेषकर इसका सबसे भयावह असर गरीबों, लाचारों तथा असहाय लोगों पर पड़ता है। विस्थापितों की समस्या चिंतनीय है। नई जगह पर स्थान पाने के लिए प्रमाण पत्रों की आवश्यकता होती है, जो उनके पास नहीं होते हैं। माटी वाली वृद्धा ऐसे ही वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है। ऐसी स्थिति में वह कहाँ जाएँगी, उनका क्या होगा, इत्यादि प्रश्नों का जवाब ढूंढना आवश्यक है। इस प्रकार के कार्यों से लोगों को स्थानीय रोज़गार प्राप्त होता है। बाँध कार्यों से पानी व सिंचाई की समस्या दूर होती है। बाढ़ से होने वाले हानियों को कम किया जा सकता है। भूमि विस्थापन की समस्या को दूर करने के लिए उन्हें नई जगह भूमि उसका मुआवजा शासन द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर चार का अ प्रश्न जो है, घीसा कक्षा लगाने के पूर्व क्या क्या तैयारी करता था? ये आपका दो नंबर का है क्वेश्चन और ब वाला भी दो नंबर का है, तो दोनों मिलाकर आपको चार अंक देने हैं, ठीक है। उसका उत्तर हम कैसे लिखेंगे देखिए। घीसा शनिवार के दिन अपने छोटे दुलबर हाथों से उस पीपल के चबूतरे को गोबर मिट्टी से लीप पोत देता था। महादेवी जी की शीतल पाटी झाड़ पोछ कर साफ कर यथास्थान रख देता था। पेड़ की कोटर से कांच की दावात, टूटे नीब और कलम पेड़ के कटोर से निकालकर यथास्थान रख देता था। फिर इतवार को माँ के मजदूरी पर जाते ही एक मैले फटे कपड़े में बंधी मोटी रोटी और कुछ नमक या थोड़ा चबैना और गुड़ की डली बगल में दबाकर वह गंगा तट पर आकर उनका रास्ता देखता था और जैसे ही दूर से उनके नाव को आते देखता तो तीर की तरह अपने साथियों को दौड़कर गुरु साहब के आने की खबर देता हुआ पेड़ के नीचे आ जाता। ब प्रश्न में देखिए क्या है, महादेवी वर्मा को अन्य विद्यार्थियों की अपेक्षा घीसा ही क्यों याद रहा? आप इस वीडियो का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और उसे लिख सकते हैं या वीडियो पॉज करके भी देख सकते हैं। तो उसमें उत्तर हम क्या लिखेंगे, महादेवी वर्मा जी को अन्य विद्यार्थियों की अपेक्षा घीसा ही इसलिए याद रहा था क्योंकि उस मलिन सहमे से नन्हे विद्यार्थियों की आँखों में न जाने कौन सी जिज्ञासा भरी थी जो सिर्फ उन्हीं उन्हें ही देखा करता था। ऐसा लगता था मानो उनकी सारी विद्या बुद्धि को सीख लेना ही उसका एकमात्र लक्ष्य था। वह उन सबके बीच भी अकेला अपनी और महादेवी का ध्यान आकृष्ट करने में सफल रहा था। उनकी संवेदनाओं में वह जी उठा था। ऐसे आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन हम देखते हैं कि क्या है। अगला क्वेश्चन क्या है, प्रश्न नंबर पांच, अधोलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर लिखिए। गद्यांश को मैंने शॉर्ट तरीके से लिख दिया है, आप अगर पूरा गद्यांश चाहते हैं तो पढ़ने के लिए आप क्वेश्चन की पीडीएफ को देख सकते हैं।
चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या पूछा है। जीवन की आधारशिला किस काल को कहा जाता है? तो उत्तर में क्या लिखेंगे आप? जीवन की आधारशिला विद्यार्थी काल को कहा जाता है। गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। तो गद्यांश का उचित शीर्षक क्या होगा बच्चों? विद्यार्थी जीवन है। ठीक है। प्रश्न नंबर तीन, मानव जीवन के लिए विद्यार्थी जीवन का महत्व स्पष्ट कीजिए। तो उत्तर में आपको क्या लिखना है? मानव जीवन में विद्यार्थी जीवन का बहुत महत्व है। विद्यार्थी जीवन मानव जीवन की आधारशिला है। इस समय जो संस्कार बालक में पड़ जाते हैं, वही संस्कार जीवन भर अमिट रहते हैं। इस काल में जो बालक कष्ट सहन कर लेता है, उसका जीवन सुखद रहता है। प्रश्न नंबर पांच, छोटे वृक्ष के पोषण का उल्लेख किस संदर्भ में किया गया है और क्यों? छोटे वृक्ष के पोषण का उल्लेख इस संबंध में किया गया है कि बालक जब छोटा होता है तब उसका पोषण एक वृक्ष के समान करनी चाहिए, तभी जाकर वह बालक एक सभ्य नागरिक बन सकता है। आखिरी क्वेश्चन है पांचवा, विद्यार्थी जीवन की तुलना पाठशाला से क्यों की गई है? उत्तर में आप लिखेंगे, विद्यार्थी जीवन की तुलना पाठशाला से इसलिए की गई है क्योंकि पाठशाला में समाज निर्माण का कार्य किया जाता है जो विद्यार्थी को एक सभ्य नागरिक बनने में मदद करता है। आज के लिए बस इतना ही। अगली वीडियो आपकी इंग्लिश मीडियम की साइंस की बनेगी और इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अदर सब्जेक्ट्स की भी वीडियोस हैं। अगर आपको जरूरत पड़े तो वहां से आप उस लिंक में जाकर वीडियो को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और चलिए आज के लिए इतना ही। That's all for today. Have a nice day. Thank you.